कॉंग्रेस ने आज उत्तर प्रदेश शुनाओ के पहले अपना महिलाओं के लिए अलग से घोशना पत्र जारी किया है पहला प्रयास है किसी राजनीतिक दल का जब महिलाओं के लिए अलग से घोशना पत्र तयार किया गया हो प्रियंका गांदी वाद्रा जी पार्टी की महास सची भी उपतर प्रदेश की प्रभारी हमाई साथ है। मैं क्या वजह ऐसी लगती है जिसके वैसे महिलाओं के लिए अलग भोश्रा पत्र दाना मना है। वजह यह है कि महिलाओं को सीरियोसली नहीं लिया जा रहा है राजनीती में और महिला 50% पॉपुलेशन की है। 50% आबादी महिला है। उसकी भागीदारी पूरी होनी चाहिए। उसकी समस्याओं को सुलजाने की कोशिश होनी चाहिए। और आज यह सिलसला चल रहा है कि राजनीतिक दल सुचते हैं कि हमें गयस सिलिंडर पकड़ा लेंगे और हमारा महिला के प्रती जिम्मेदारी हमारी पूरी हो चुकी है। मेरे ऐदे ओर को सशक्त करने के लिये कम करना है हर राजनीतिक दल को करना चाहिए। तो इसलिए हमने सोचा कि अब-णक से अगर हम एक घोशना पत्र बनाएं महिलाओं के लिए जिसमें महिलाओं की ।ो तो हम एक पहल करेंगे और मेरी आख़ा तो यही है कि हर राजनितिक पार्टी ऐसा करें। सबसे जादा शोशन और अत्याचार आज महिलाओं के साथ हो रहा है। सबसे जादा, खास तोर से उत्तर प्रदेश में। आप तो पत्रकार हैं, आप जानते ही हैं कि क्या स्थिती है। कि उनको अपने पैरों पे खड़ा करने के लिए हम सब की जिम्मेदारी बनती हैं कि हम अपने पैरों पे खड़ा करें। हम सिर्फ उनको एक क्या कहते हैं चारिटी जैसे हम नँ दे, की चलिए यह सिलिंडर ले लिया, यह कुछ और दे दिया। ऐसे नहीं चलेगा। और आज की जो नौजवान महिला है, वो लड़ना चाहती है अपने हक के लिए, वो अपना हक मांग रही है, हर जगे. मैं बीजेपी लगातार एक कुशन करती है, कि जब मौका था तब आप लोगों ने काम ने किया, राइबरेली और अमेठी को एक्जाम्टल बनाते हैं हमेशा, कि वहाँ पर शौचाला इजद घर निदी, आज महिलाओं की आप लोग बात करते हैं. तो देखिए, हर चीज की पहल होती है, हर चीज का समय होता है, ठीक है, अब आज जैसे मैंने कहा, जहां जहां मैं जाती हूं, नौजवान लड़कियां अपने हग के लिए लड़ना चाहती है, तो हमने पहल की है, एक नई चीज है, हमने आज शुरुआत की है, तो मेरी कि सभी दल जो है, उनका अपना अपना कोई ना कोई एक वर्ग है, जिसके उपर फोकस करके चुनाओ में जाते है, चाहे भाजपा हो, चाहे सपा हो, क्या माने, कॉंग्रेज जो है, वो अगर महिलाओं के उपर फोकस कर रही है, तो ये वज़ा है, कि आदियाबादी है, ब कि महिलाओं बढ़े हैं, और सक्षम में, बहुत तो ये है, हमाई साथ में एक प्रियंगा गांदी चीजिनों ने साथ कहा, कि महिलाओं सशक्तों इस वज़ा से ज़रुरत पड़ी सराह का घोशना पत्र तयार करने की और मौका मिला, तो इसको अमनी जामा पहनाएं, कि उन झाल